क्या आप भी जब कभी कोई Audition देते हैं या कभी कुछ शूट करते हैं तो डायलॉग भूल जाते हैं क्या? आपको भी लगता है कि यार मैं डायलॉग भूल गया, अब क्या करूँ? तो आज का ये वीडियो आप लोगों के लिए है जो लोग Audition के समय या शूट करते टाइम डायलॉग भूल जाते हैं। तो दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ये वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है आपके लिए। जब आप डायलॉग्स याद करते हैं और उसके बाद जब उसे परफॉर्म करते हैं, तब क्या होता है कि आप डायलॉग भूल जाते हैं। भूल जाते हैं या आप ये मान के चलिए कि फिफ्टी परसेंट डायलॉग आपको याद होते हैं और फिफ्टी परसेंट आपका दिमाग चल रहा होता है कि यार इसके बाद क्या है, इसके बाद क्या है। तो वहाँ पर क्या होता है कि फिर आप एक्टिंग जो है वो सिर्फ फिफ्टी परसेंट ही हो रही होती है। कैमरे पे जब आपका काम दिख रहा है वो सिर्फ फिफ्टी परसेंट ही दिख रहा होता है और फिफ्टी परसेंट क्या दिख रहा होता है कि आप डायलॉग्स को याद कर रहे हैं, डायलॉग्स आप भूल रहे हैं। लोगों को नहीं पता चलेगा, मीन्स आपके जहन में चल रहा होगा कि इसके बाद क्या है, इसके बाद क्या है। तो वो साफ चेहरे पे दिखता है, क्योंकि कैमरा एक ऐसी चीज़ है जो एकदम चीज़ें कनेक्ट कर लेती है, चीज़ों को समझ लेती है, अब बंदा क्या सोच रहा है, क्या कर रहा है, क्योंकि हमारे फेस रिएक्शन से चीज़ें पता चलती हैं। तो अगर आप डायलॉग्स भूल जाते हैं या, या जब आप कभी कोई Audition दे रहे होते हैं, कोई परफॉर्म कर रहे होते हैं और आपको लगता है कि यार मैं डायलॉग जल्दी मुझे याद नहीं होते, तो उसके लिए मैं आपको तरीका बताता हूँ। अगर आप डायलॉग्स याद करके भूल रहे होते हैं तो सबसे पहले आपको ना डायलॉग्स को समझना है। जो भी डायलॉग है, जो भी मोनोलॉग है, उसको आपको समझना है कि उसमें है क्या, उसमें कहानी क्या है, उसमें, उसमें जो है पूरी जो, जो एक स्क्रिप्ट है उसमें ऐसी बात है क्या जो ऐसा हुआ। क्योंकि जब आप चीज़ें पढ़ते हैं, जब कोई डायलॉग्स याद करते हैं या पढ़ते हैं, तब उसकी कहानी, उसकी चीज़ें आपके जहन में पिक्चर बनने लगती हैं। तो वहाँ पर क्या है ना, आपको डायलॉग्स को समझना पड़ेगा। और जब आप समझ जाएंगे ना, तो अगर आप बाय द वे कैमरे के आगे काम करते टाइम अगर डायलॉग भूल गए तो आप इम्प्रोवाइज़ कर सकते हैं। आप इम्प्रोवाइज़ कर देंगे, वो डायलॉग्स जैसा चल रहा है उसके ही तरीके से आप कुछ इम्प्रोवाइज़ कर देंगे तो पता नहीं चलेगा कि आप डायलॉग भूल गए। तो कोशिश एक बार करके देखिए, कभी आपको लगता है तो डायलॉग्स को समझिए, समझने के बाद फिर आप प्रैक्टिस करिए उसकी। मैं लगातार सबसे यही कहता रहता हूँ कि यार आप रेगुलर वीडियो बनाइए, रेगुलर मोनोलॉग बनाइए, करिए, क्योंकि कैमरे को ज़्यादा फेस करिए। जब आप कैमरे को ज़्यादा फेस करोगे तो आपकी चीज़ें जो है ना वो कैमरा पकड़ने लगेगा और उससे आपकी फ्रेंडशिप हो जाएगी, दोस्ती हो जाएगी, फिर आपका कैमरे का डर जो है वो हल्के हल्के निकलने लगेगा। तो कोशिश करिए डायलॉग को समझिए, समझ के उसको इम्प्रोवाइज़ करके भी आप बोल सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें और आपका कोई सवाल है तो मुझे कमेंट करें। Thank you.